नमस्कार, आज हम बात करेंगे Medival History में जो शब्दावली थी, टर्मिनोलॉजी कि किसको क्या बोलते थे। इससे एक क्वेश्चन बहुत अच्छा एक क्वेश्चन बनता है, पीसीएस में भी बनता है, यूपीएससी में भी बनता है, एसएससी में भी बनता है। एसएससी जो एग्जाम होते हैं उनमें सब में बनता है कि किसको क्या बोलते थे। तो ये जो वीडियो है, जो मध्यकालीन भारतीय इतिहास एक ही वीडियो हमने कवर करने की कोशिश करी थी, उसका ही पार्ट टू है। पहला वीडियो टेक्निकल एरर की वजह से रुक गया था, तो उसको देखने के बाद ये वीडियो देख लीजिए। इसके बाद आपको मध्यकालीन भारतीय इतिहास का पूरा रिवीजन कंप्लीट हो जाएगा। तो हम बता चुके थे, एक बार फिर से बताए दे रहे हैं कि आमिल जो होता था, आमिल आमिल होता था राजस्व संग्रहकर्ता। आमिल जो होता था वो होता था राजस्व को इकट्ठा करने वाला अधिकारी कहलाता था आमिल। और अष्ट दिग्गज जो थे वो विजयनगर साम्राज्य में थे और राजा कृष्णदेव राय के समय में थे और साहित्य के ये आठ महारथी हुआ करते थे। आयंगर व्यवस्था में क्या होती थी, हमने बताया था कि आयंगर में क्या होता था कि वेतन के बदले अनाज देने की प्रथा थी। किसको? गांव के लोगों को और हस्तशिल्पियों को और अधिकारियों तक को, प्रशासनिक अधिकारियों तक को, और उन सबको क्या कहा जाता था? आयंगर। और अनाज यानी उपज को क्या कहा जाता था? अयम। उपज को कहा जाता था अयम। ये रहा उपज, उपज को बोल दिया अयम और जिसको दिया गया वो कहलाए आयंगर। इसके बाद बात करते हैं बरीद। बरीद जो होते थे वो जांच अधिकारी हुआ करते थे और भंडारवाद का मतलब होता था कि जो रा, राजा के डायरेक्ट कंट्रोल में गांव होते थे वो कहलाते थे भंडारवाद। बीघा आपको पता है भूमि लेन देन की इकाई है और विभिन्न भागों में अलग अलग है, कहीं कच्चे बीघा होते हैं, कहीं पक्के बीघा होते हैं, लेकिन कहीं भी एक एकड़ से ज़्यादा बड़ा बीघा नहीं है। जो इम्पोर्टेंट है वो है चौथ। चौथ क्या होता था? मुगल और अन्य छोटे छोटे शासक जो मराठाओं के आसपास थे, मराठाओं ने से संधि कर रखी थी कि आप हम पर अटैक नहीं करेंगे तो हम आपको जो वहाँ से टैक्स कलेक्शन हुआ है उसका चौथ यानी कि वन फोर्थ आपको दे दिया करेंगे। चौथ यानी कि वन फोर्थ दे दिया करेंगे, वही हिस्सा कहलाया चौथ। और मराठा सरदार फिर वहाँ पर लूटमार वगैरह नहीं करते थे। इसके बाद चेट्टी या चेट्टियारी, याद रखो सेट्टी से सेट्टी अमीर लोग होते हैं, तो सेट्टी दक्षिण भारत के व्यापारी लोग होते थे, उनको चेट्टी कहते थे। ददनी व्यवस्था क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ददनी व्यवस्था में क्या होता था, भारतीय एवं यूरोपियन दोनों प्रकार के व्यापारी, शिल्पी या गरीब या कामगारों को, शिल्प अब शिल्पी होगा तो गरीब होगा, ज़्यादा पैसे वाला नहीं हो, उन कामगारों को क्या कहते थे कि नगद रुपए दे दिए और कच्चे माल के लिए भी रुपए दे दिए या कच्चा माल दे दिया, वो बाद में निर्मित माल खरीदते थे।
ये कहलाता ददनी व्यवस्था और निर्मित माल खरीदते थे मार्केट वैल्यू पर। इस प्रकार व्यापारियों के पास काफ़ी स्वतंत्रता थी और प्रोडक्शन के लिए उनको पैसा के भी तो ये अच्छी व्यवस्था थी। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट हो जाती है वो है दहशाला व्यवस्था, वो कई बार आई है। यह व्यवस्था में, इस व्यवस्था में दहशाला, दह मतलब दस से है, तो पिछले दस सालों की उपज और उनके औसत मूल्य के आधार पर पिछले दस साल में जितनी उपज हुई उनका एवरेज मूल्य निकाल लिया, कुल उपज अनुमानित कर ली गई। और उपज का यही क्वेश्चन पूछता है कि कितना हिस्सा दहशाला व्यवस्था में, तो उपज का वन थर्ड हिस्सा राजस्व के रूप में वसूला जाता था। और यह व्यवस्था किसके शासनकाल में लागू हुई? अकबर के शासनकाल में, वो भी चौबीसवें वर्ष में। देशमुख उत्तर भारत में जैसे अपने यहाँ चौधरी होते हैं, ग्राम प्रधान या फिर बड़ी भूमि के मालिक, गुजरात में देसाई होते हैं, अमीर लोग वो होते हैं, उसी तरह से होते थे महाराष्ट्र वगैरह में देशमुख। इसी तरह फड़नीस या फिर फड़नवीस ये होते थे उपलेखा परीक्षक। और गौड़ क्या होता है? नाडु का प्रधान, नाडु माने स्थानीय अधिकारी। अब नाडु क्या होता है? नाडु, वलनाडु, नाडु, ये सब क्या होते थे? जैसे होता है ऊपर स्तर पर केंद्र, फिर होता है राज्य, फिर होता है जिला, फिर होता है गांव, इसी तरह से इनका क्रम था वलनाडु, नाडु। तो स्थानीय स्तर का अधिकारी कहलाता था नाडु का प्रधान, और वो होता था गौड़। वो क्या कहलाता था? गौड़। और गोपुरम तो बहुत बार आया है। गोपुरम मतलब होता है मंदिर के ऊंचे दरवाजे या गेट, नहीं घुसते ही बड़ा सा गेट होता है, प्रवेश द्वार, तो गोपुरम कहलाता था। तो दक्षिण भारत के मंदिर की विशेषता यह थी कि वहाँ पर गोपुरम पाए जाते हैं और गोपुरम बहुत ही सुंदर थे, याद रखना। और उत्तर भारत में क्या पाए जाते हैं? चबूतरे, ऊंचे चबूतरे। अब बात करते हैं इजरा या इजारेदारी प्रथा की, तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। बताया तो इसमें सब कुछ इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं और ज़्यादा कुछ नहीं है, पंद्रह मिनट का भी वीडियो नहीं होगा शायद। तो इजरा व्यवस्था में क्या होता है कि राजस्व वसूली के लिए बोली लगने की प्रथा होती थी। जैसे मान लो ये गांव है, ये गांव है, ये गांव है, ठीक है, चार गांव हैं, और इस गांव की पहले बोली लगी और पांच लोग आ गए बोली लगाने, ठीक है, पांच लोग बोली लगाने आ गए, one two three four five. इन्होंने बोला हम इस गांव से एक लाख रुपए टैक्स आपको देंगे, किसको? सरकार को। दूसरे आदमी ने कहा, जमींदार ने, कि हम आपको सवा लाख देंगे। तीसरे ने कहा हम एक लाख तीस हज़ार देंगे। चौथे ने कहा कि हम एक लाख पैंतालीस हज़ार देंगे। पांचवें ने कहा कि हम एक लाख पचास हज़ार देंगे। तो आ, सरकार किसको देगी वो गांव? तो सरकार वो गांव देगी जो टैक्स ज़्यादा देगा। तो जैसे एक लाख पचास हज़ार वाले को दे दिया कि भाई तुम हमें टैक्स वसूल के दोगे, तो राजस्व वसूली के लिए बोली लगती थी, जो सबसे ज़्यादा बोली लगाता था उसी को वो गांव मिल जाता था। यह व्यवस्था कहलाती थी इजरा। और इजारेदार कौन होता था? इजरा वसूलने वाला व्यक्ति। और ये सबसे ज़्यादा प्रचलित कहाँ थी? ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। तो ये पूर्वी भारत में प्रचलित थी। पश्चिमी ऑप्शन आएगा गलत है, दक्षिणी गलत है, उत्तर गलत है, मध्य गलत है। क्या है आंसर? पूर्वी भारत। पूर्व आप जानते हो ना, बस वही पूर्वी भारत में स्थित, पूर्वी भारत में यह प्रथा प्रचलित थी। कौन सी? इजारेदारी। अब बात करते हैं इक्ता व्यवस्था की।
इक्ता व्यवस्था में क्या होता था कि वेतन के बदले भूमि दी जाती थी और उसका राजस्व प्राप्तकर्ता अपने व्यक्तिगत कार्यों में खर्च कर सकता था। इक्ता व्यवस्था में क्या होती थी? दिल्ली सल्तनत की व्यवस्था थी जिसमें अधिकारियों को वेतन के बदले भूमि दी जाती थी। और इक्तेदार कौन होता था कि दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत इक्ता प्राप्त व्यक्ति, वही तो इक्तेदार होगा। और इन्हें क्या बोला जाता था? मुक्ति या फिर भुक्ति। मुक्ति या फिर कई जगह लिखा हुआ है भुक्ति। तो मुक्ति या भुक्ति किन्हें कहा जाता था? इक्तेदारों को। और इक्ता होता क्या था कि वेतन के बदले जो भूमि दी जाती थी वो कहलाता था इक्ता व्यवस्था। जागीर क्या थी? दिल्ली सल्तनत की तरह ही इक्ता व्यवस्था की समान व्यवस्था थी, उसमें भी जागीर इक्ता का नाम बदल के जागीर कर दिया गया। और जजिया में क्या होता था? सभी जिम्मी द्वारा दिया जाने वाला कर। और खानकाह क्या होता था? खानकाह माने होता था सूफी संतों का आश्रम, ये हम बता चुके हैं पिछले वीडियो में। और खराज क्या होता था? खराज तो मध्यकालीन भारत के मुस्लिम राज्यों में वसूला जाने वाला एक प्रकार का कर होता था। खुम्स बहुत बार आया है खुम्स। खुम्स युद्ध या लूट का माल होता था जिसमें राज्य का हिस्सा होता था जो प्राय एक बटे तीन, एक तिहाई होता था। और अलाउद्दीन खिलजी के समय मात्र ये, खिलजी के बाद यह मात्रा चार बटे पाँच होगी, मात्र नहीं होगी। अलाउद्दीन खिलजी के समय तक वन थर्ड तक आसपास, मतलब फिक्स वन थर्ड नहीं थी, वन थर्ड के आसपास थी। कई जगह ट्वेंटी परसेंट लगती थी तो वन फिफ्थ भी होता है, तो वन थर्ड के आसपास थी। और अलाउद्दीन खिलजी के बाद लूट के माल में राजा का हिस्सा हो गया फोर बाई फिफ्थ, याद रखना है। इसके बाद बात करें मदद ए मास की, तो वैसी भूमि जिससे प्राप्त होने वाला राजस्व राज्य द्वारा किसी धार्मिक या सुशिक्षित व्यक्ति या संस्थान को प्रदान किया जाए, धार्मिक हो या सुशिक्षित व्यक्ति उसको दिया जाए तो वो कहलाता था मदद ए मास। अब महलवाड़ी व्यवस्था क्या थी? महलवाड़ी व्यवस्था भू राजस्व व्यवस्था थी जिसमें वसूली की इकाई व्यक्तिगत कृषक न होकर एक गांव या महाल हुआ करता था। मतलब अभी तक टैक्स हम क्या कह रहे थे, इस किसान से लिया, इस किसान से लिया, इस किसान से लिया, इस किसान से लिया। अब महालवाड़ी किसान क्या कर दिया कि एक महाल, एक ग्रुप या एक गांव से कह दिया हमें इतना टैक्स चाहिए, बाकी आप लोग आपस में देख लो। तो इसके अंतर्गत राज्यों को कर भुगतान करने की जिम्मेदारी लोगों पर सामूहिक रूप से होती थी और सरकार के पास राजस्व की दर को पुनर्निर्धारण का अधिकार था। अंग्रेजों द्वारा यह व्यवस्था कहाँ जारी की गई? गंगा घाटी, पंजाब, उत्तर पश्चिमी प्रांत, मध्य भारत के कुछ इलाकों में। ये याद रखना है कि इजारेदारी करी गई पूर्वी भारत में और महलवारी अंग्रेजों द्वारा शुरू की गई गंगा घाटी, पंजाब, उत्तर पश्चिम प्रांत और मध्य भारत के कुछ इलाकों में लागू की गई। मलगुजार, मलगुजार क्या होता था? मलगुजार प्राप्त व्यक्ति मलगुजार कहलाया और मलगुजार होता था राजस्व वसूली का अधिकार। यह व्यवस्था अंग्रेजों के अधीन उत्तरी एवं मध्य भारत में प्रचलित थी।
अब बात करते हैं मलिक उल तुज्जार। तो मलिक उल तुज्जार होते थे व्यापारियों के प्रमुख महमूद गवां और बहमनी साम्राज्य के अंतर्गत मलिक उल तुज्जार होते थे। मंडप जैसे गोपुरम इंपॉर्टेंट है, वैसे ही मंडप इंपॉर्टेंट है। मंडप है स्तंभ युक्त बड़ा सा मंदिर, स्तंभ युक्त बड़ा सा मंदिर, कई सारे स्तंभ और इसके ऊपर बड़ा सा मंदिर, वो कहलाया मंडप। मारवाड़ी, मारवाड़ी राजस्थान के मारवाड़ के रहने वाले लोग बैंकर, व्यापारी, दलाल आदि का कार्य करते थे, आज भी करते हैं। म्लेच्छ किन्हें कहा जाता था? तुर्की व अरब को, जो विदेशी थे। मुकद्दम बहुत या बहुत इंपॉर्टेंट, मुकद्दम उत्तर भारत के गांव का प्रधान, इन्हें क्या कहा जाता था? खोत या फिर खूत, खूत या मुकद्दम, खूत या मुकद्दम किनको कहा जाता था? उत्तर भारत के गांव के प्रधान को। नाडु क्या थी? विजयनगर के अधीन एक क्षेत्रीय परिषद थी। नगरम क्या था? व्यापारियों का परिषद। याद रखना, नगरम क्या थी? व्यापारियों का परिषद। पटेल या पाटिल क्या होते थे? पटेल या पाटिल दक्षिण व पश्चिम भारत में गांव का प्रधान कहलाता था पाटिल। दक्षिण और दक्षिण पश्चिम भारत में ग्राम प्रधान को बोलते थे पाटिल। तो इजरेदारी हो गई थी, महालवाड़ी हो गई थी और रैयतवाड़ी, ये तीन प्रथाओं को तो हमें पता होना ही चाहिए। तो रैयतवाड़ी क्या थी? एक राजस्व वसूली की व्यवस्था थी जिसमें राजस्व व्यक्तिगत किसानों पर लगाया जाता। महालवाड़ी में पूरे महल या पूरे गांव पर और रैयतवाड़ी में एक व्यक्ति पर लगाया जाता था और उसी को भूमि का स्वामी मान लिया जाता था। और इस व्यवस्था में भी सरकार के पास ये अधिकार था कि अपने मर्जी के अनुरूप राजस्व का दर निर्धारित और पुनर्निर्धारित कर सके। और यह व्यवस्था यही पूछता है, यही पूछता है कि यह व्यवस्था पहली बार अंग्रेजों द्वारा, तो रैयतवाड़ी प्रथा पहली बार मद्रास प्रेसिडेंसी में अंग्रेजों द्वारा और बाद में बम्बई प्रेसिडेंसी में लागू की गई। लेकिन इसमें जो रैयत होता था यानी मालिक, वो एक किसान को मान लिया जाता था और व्यक्तिगत राजस्व वसूली की प्रथा थी। रैयतवाड़ी व्यवस्था पहली बार मद्रास प्रेसिडेंसी में लागू की गई थी। अब बात करते हैं सभा एवं उर। सभा एवं उर जो विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत ग्राम परिषद होती थी उसे सभा एवं उर कहते हैं। और श्रेणी और श्रेष्ठी या श्रेष्ठिन ये भी कई बार आया है। तो श्रेणी व्यापारियों, कारीगरों और हस्तशिल्पकारों का संगठन होता था। एक हिसाब से श्रेणी मतलब व्यापार मंडल मान लीजिए, और श्रेष्ठी या श्रेष्ठिन ऐसे भी लिखा होता है, श्रेष्ठिन, श्रेष्ठिन। तो श्रेष्ठिन भी क्या होता था? व्यापारी।
ठीक है, और रिकाबी क्या होता था? उत्पादन बढ़ाने के लिए, हाँ इसको तकावी भी बोलते हैं, रिकाबी कई जगह तकावी भी बोलते हैं। तो तकावी या रिकाबी उत्पादन बढ़ाने के लिए सरकारों द्वारा किसानों को दी गई राशि या कर्ज कहलाता था। और टंका इस बार ही शायद आया है, इस बार ही शायद यूपीएससी में आया है। टंका होता है चांदी का सिक्का। टंका किसकी बात कर रहे हैं? मध्यकालीन भारत की। और वारियम क्या होता है? सभा का कार्यकारी समिति। सभा का, और सभा क्या होती है ये पता है, विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत ग्राम परिषद और उसकी कार्यकारी समिति कहलाती है वारियम। और विमानन, विमानन मंजिल से ऊपर मंजिल। तो एक बात बताओ, साउथ के आपने मंदिर देखे होंगे, मंजिल के ऊपर मंजिल, बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे मंदिर, वो क्या कहलाए? वो कहलाए विमान। विमान मतलब ऊपर ही होता है ना, ऊपर ही ऊपर, तो मंजिल के ऊपर मंजिल, बहुमंजिली मंदिर, वो कहलाए विमान। और विषयपति, ये भी इम्पोर्टेंट है, जिले का प्रमुख विषयपति, और गांव का प्रमुख उरपति है, सभापति तो उरपति होता था, और जिले को विषयपति। और वाकिया नवीस, ये भी पूछा गया है, वाकिया नवीस हम बता भी चुके हैं, समाचार यानी कि वाकिया बताने वाला या संवाददाता, वाकिया नवीस। और जकात क्या होता था? सभी मुस्लिमों द्वारा भुगतान किया जाने वाला कर, यह केवल मुस्लिम राज्यों में वसूला जाता था। और जामोरिन, जामोरिन क्या होती थी? कालीकट के शासक की उपाधि थी। जामोरिन जैसे अपने यहाँ विक्रमादित्य चलती थी, राजाधिराज चलती थी, ऐसे ही कालीकट के शासक को जामोरिन की उपाधि दी जाती थी। तो इस तरह से आपका मध्यकालीन भारत पूर्णतया समाप्त होता है। इसके बाद वो छः वीडियो, ये रिवीजन वीडियो, इसके बाद कहीं से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पढ़ने का मतलब थ्योरी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद आप कहीं भी सॉल्व पेपर कीजिए, ना बने तो कहिए कि हाँ आपके कंटेंट में कमी थी, फालतू पढ़ा रहे हो और ऐसा पढ़ा रहे हो वैसा पढ़ा रहे हो, और बन जाए तो ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।